हे my lovely folks, आइए आज कुछ मुंह मीठा किया जाए। मुंह मीठा वो भी खस्ता और रसीली balushahi के साथ। यूं तो हलवाई के पास सभी कुछ मिल जाता है, लेकिन अपनी पसंद की क्वालिटी जैसी चाहिए वैसी हलवाई के पास कहाँ। तो आइए बनाना शुरू करते हैं बेहद रसीली क्रम्बली flaky balushahi. तो बेहद Khasta Balushahi को बनाने के लिए हम यहाँ पर ले लेते हैं 2.5 कप Maida. वजन में ये 300 ग्राम्स है। अब इस Maida को सबसे पहले हम छान लेते हैं। छानने से क्या होगा कि इसके अंदर एयर पॉकेट्स बन जाएंगी, जिसकी वजह से हमारी balushahi काफ़ी हल्की हल्की बनेगी। अब इसके अंदर मैं ऐड कर देती हूँ half teaspoon baking powder. Baking powder इसको खस्ता बनाएगा। साथ ही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ टेस्ट को एनहांस करने के लिए एक चुटकी नमक। नमक ऐड करने के बाद मैं एक लूँगी विस्कर। आपके पास में एक स्पून हो तो भी कोई इशू नहीं है। बस अब इसे बिना पानी डाले अच्छे से मिक्स कर लीजिए ताकि जितने भी ingredients हैं वो Maida में प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएं। अब मैं यहाँ पर ऐड कर दूंगी हाफ कप देसी घी। अगर आप देसी घी इस्तेमाल नहीं करना चाहते हैं तो यह रिफाइंड का इस्तेमाल भी कर सकते हैं। इन सबको मैं अच्छे से एक बार फिर से हाथों से मिक्स कर लूँगी। अब यहाँ हम इस Maida को रोटी के आटे की तरह गूंथेंगे नहीं, ना तो टाइट और ना ही लूज, बल्कि क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा पानी डालकर इसको इकट्ठा सा कर लेंगे। देखिए कुछ इस तरीके से मैं थोड़ा थोड़ा पानी हाथ में ले रही हूँ और इस तरह से इसको इकट्ठा सा कर रही हूँ। बस Maida और पानी सब कुछ एक जगह इकट्ठा सा हो जाए, बिल्कुल भी इसको हाथों से पंच नहीं करना है कि आटे की तरह गुथ जाए, क्योंकि हमने इसमें घी का इस्तेमाल किया है जिसकी वजह से आराम से इकट्ठा हो जाएगा, बिल्कुल भी बिखरा हुआ नहीं रहेगा। अब इसे ढक करके आधा घंटे के लिए हम छोड़ देंगे। आधा घंटे के बाद देखिए कुछ इस तरह का इसमें खिंचाव आ गया है। देख रहे हैं किस तरह से टूट रहा है, है ना, ये लेयर्स हैं एक्चुअली। अब इसमें से क्या करना है, हमें छोटी सी लोई लेनी है और इस तरह से एक छोटा सा पेड़ा बना लेना है अच्छे से घुमा करके गोल गोल। बहुत ज़्यादा देखिए इसमें से ऐसा नहीं है कि ये बिल्कुल चिकना सा गोल पेड़ा बन जाएगा, थोड़ी सी लेयर्स इसके अंदर रहनी चाहिए और वो रहेंगी क्योंकि हमने इसको गूथा नहीं है बल्कि इकट्ठा सा कर दिया है और इसके अंदर हमने अच्छे से घी भी इस्तेमाल किया है। तो देखिए कुछ इस तरह का पेड़ा बन गया है, देख रहे हैं इसके अंदर भी अभी आपको थोड़ी थोड़ी सी लेयर्स नज़र आ रही होंगी। तो देखिए इस तरह से मैंने कुछ 16 से 17 balushahi के पेड़े बना लिए हैं। अब यहाँ मैं हाथ में एक लोई को या पेड़े को उठाऊंगी और इसमें किसी भी गोल चीज़ से, मेरे पास यहाँ एकदम अनयूज्ड पेंसिल है तो इसकी मैं बैक साइड से इसके अंदर एक होल कर लूँगी। बिल्कुल आर पार हमें होल कर लेना है। ये देखिए इस तरह से साइड से इसको घुमा भी लूँगी, जैसे जो एजेस थोड़ी सी अगर फट गई हैं हल्की फुल्की तो मैं उनको ठीक कर लूँ। और ये देखिए कुछ इस तरह से बिल्कुल खोखला कर दिया है मैंने इसके अंदर। देखिए एक प्रॉपर व्हील टाइप का बन गया है ना। ये होना बेहद ज़रूरी है, ये डिज़ाइन के लिए नहीं होता बल्कि ये इसलिए होता है कि जब हम इसे चाशनी में डालें तो चाशनी को अच्छे से balushahi एब्जॉर्ब करे। तो अब इसको हम ढककर रख देंगे। अब देखिए मुझे यहाँ बनानी है चाशनी, तो यहाँ मैंने एक पतीले में एक कप पानी ऐड कर दिया है। अब इस पानी को मैं हाई फ्लेम पर रख दूंगी। अब इसमें शामिल कर दूंगी 2.5 कप चीनी, यानी तकरीबन 400 से 500 ग्राम ये चीनी है। चीनी डालने के बाद जैसे ही चाशनी में खौल आना स्टार्ट हो जाएगा, इसमें मैं खुशबू के लिए एक चुटकी इलायची पाउडर ऐड कर दूंगी। अब कुछ बूंदें इसमें मैं डालूंगी लिक्विड Food Color की, जिससे अच्छा सा balushahi में रेडिश कलर आ जाए। अब मुझे हाई फ्लेम के ऊपर पाँच से सात मिनट एक गाढ़ी चिपचिपी चाशनी बनानी है। तो चाशनी में कोई तार नहीं आना चाहिए, बल्कि पाँच से छः मिनट आप चाशनी को उबालिए और अपने आप एक चिपचिपी शहद जैसी चाशनी तैयार हो जाएगी। तो हमारी चाशनी रेडी हो चुकी है। तो अब कर लेते हैं अपने balushahi को फ्राई। तो balushahi फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ गैस पर चढ़ाई एक कढ़ाई, इसके अंदर मैंने कुकिंग ऑयल ऐड कर दिया है। तो देखिए मैंने इस ऑयल को तकरीबन तीन से चार मिनट सिर्फ स्लो फ्लेम पे रखा हुआ है। तीन से चार मिनट के अंदर देखिए ये कितना गर्म है, मैं भी आपको बताती हूँ। ये देखिए मैंने इसमें balushahi ऐड की है और देखिए इसमें कोई भी हलचल नहीं हो रही है ना, कोई बबल्स ढेर सारे इकट्ठा नहीं हो रहे, balushahi ऊपर तो बिल्कुल भी नहीं आई है, बिल्कुल ज़मीन में बैठी हुई है और एक हल्के हल्के से बबल्स इसके ऊपर हैं, बहुत हल्के हल्के। इतना ही गर्म हमें ऑयल चाहिए इस वक्त। बस अब इसे छोड़ देना है दो से तीन मिनट के लिए ऐसे ही। दो से तीन मिनट के बाद देखिए हल्के हल्के से बबल्स इकट्ठा होना शुरू हुए हैं balushahi के ऊपर। ये देखिए इसमें टाइम ज़रूर लगता है, आपको पाँच से छः मिनट तक ऐसे ही रहने देना है इनको कढ़ाई के अंदर। इसी वक्त आप देख रहे हैं कि किस तरह से balushahi फूल की तरह खिल गई हैं। और बस अब हम गैस को कर देंगे लो टू मीडियम। अब तक हम लो फ्लेम पे कर रहे थे सब कुछ, और इसको पलटते हुए हर तरफ से अच्छे से फ्राई कर लेंगे घुमाते हुए। देखिए हल्के हल्के आप फ्लिप करिए, एकदम फ्लावर बन जाती है balushahi. खस्तापन आप अभी से देखिए इनका कितना खस्ता और फ्लेकी दिख रही हैं। देखिए मैं निकाल के आपको दिखा रही हूँ कितनी सुनहरी हो गई हैं। तकरीबन पाँच से छः मिनट आपने इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे रखा और उसके बाद में सात से आठ मिनट आपको मीडियम टू लो फ्लेम के ऊपर इस तरह से सुनहरी सुनहरी balushahi को फ्राई कर लेना है। अब मैं कढ़ाई को एक साइड में कर दूंगी। मेरी सारी balushahi ऑलमोस्ट फ्राई हो गई हैं। अब इसको साइड में रखकर चाशनी का बर्तन ले आती हूँ आगे, और देखिए एक एक करके अपनी सारी balushahi इस गुनगुनी चाशनी के अंदर डिप करती चली जाऊंगी। ये देखिए, और अच्छे से चलाते हुए एक बार आप balushahi को पलट दीजिएगा, इसके अंदर अलट पलट कर दीजिएगा चाशनी के अंदर। और ये देखिए खूबसूरत balushahi चाशनी के अंदर डिप हो चुकी हैं। तो ये देखिए कितनी शानदार हमारी balushahi एकदम रसीली खस्ता डूब करके तैयार हैं। बेहद खूबसूरत लग रही हैं, सुनहरी सुनहरी balushahi चाशनी से भरी हुई और बेहद crispy flaky. तो इसको मैंने अपनी मनपसंद ड्राई फ्रूट्स के साथ डेकोरेट कर दिया है, आप अपनी चॉइस के साथ डेकोरेट कीजिएगा। थोड़ा सा सिल्वर फॉइल लगाकर मजीद खूबसूरत बना दिया है। तो मुझे याद रखिएगा अपनी दुआओं में। मैं मिलती हूँ आपसे अपनी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए एंजॉय।